Dear students, welcome to the STP Computer Education. Students, आज की इस वीडियो में हमें tally erp 9 का chapter number 2 basic accounting terms chapter को कंटेन करना है। स्टूडेंट्स, लास्ट क्लास में हमने accounting के बारे में जाना था कि accounting क्या होती है। सो, अब अगर मैं आपसे पूछूँ कि accounting क्या होती है तो आप मुझे क्या बताएंगे? आप मुझे बताएंगे कि accounting के अंदर एक सिस्टमेटिक प्रोसेस होता है जिसके अंदर कि जो भी हम लेन देन करते हैं उस लेन देन को रिकॉर्ड करने का काम, उसको नापने का काम, उसको पहचानने का काम, ये सब काम किसके अंदर आते हैं? Accounting के सिस्टमेटिक प्रोसेस के अंदर। ओके, और आपने जाना था accountancy क्या होती है, तो accounting को पढ़ना ही क्या है, accountancy कहलाती है। ओके, तो चलिए अब हम शुरू करते हैं अपने इस chapter 2 basic accounting terms को। अब जरा समझने की कोशिश करिए कि बेसिक accounting टर्म्स क्या है। ठीक है, तो accounts के अंदर कुछ ऐसे वर्ड्स यूज़ होते हैं जिसका मीनिंग आपको पता नहीं होगा, तो हमें क्या करना है, उसी टर्म्स को, उसी वर्ड्स के मतलब हमें सीखने हैं जो जिस जो वर्ड हमारे बिजनेस के अंदर या फिर accounting के अंदर यूज़ होते हैं। सो फर्स्ट वर्ड यहाँ पे रिटर्न है Business Transaction. अब देखिए Business Transaction का मतलब क्या होता है। सो Business Transaction का मतलब ये होता है जब कोई दो पार्टी या फिर कोई दो लोग आपस में लेन देन करे तो क्या होता है यहाँ पे, तो जब दो पार्टीज आपस में लेन देन करे और उस लेन देन को रिकॉर्ड करती है, और वो भी जो लेन देन हो रही होती है अगर वो मनी के फॉर्म में है, ठीक है, तो उसी को आप क्या बोलोगे, Business Transaction बोलोगे। मींस जो भी आप लेन देन कर रहे हो, जैसे मैं और आप, आपने मुझे पैसे दिए और मैंने आपको वीडियोस दी, तो हमारे बीच में क्या हुआ, एक लेन देन हुआ, एक Business Transaction हुई। ठीक है, और जो भी लेन देन हुआ, जैसे आपने मेरे को फ़ी पे करी, तो उस फ़ी को मैंने क्या किया, रिकॉर्ड करके रख लिया और उसकी आपको स्लिप निकाल के दे दी, तो इसको आप क्या कहोगे, Business Transaction कहोगे। ओके, उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि Business Transaction क्या होता है। ओके, अब जानते हैं यहाँ पे Business Transaction जो होती है वो टू टाइप्स की होती है। पहली Transaction होती है Cash Transaction. Cash Transaction का मतलब होता है जैसे ही आपने मेरे से कुछ सामान लिया और तुरंत कैश पैसे आपने मेरे को दे दिए, तो उसी को आप बोलोगे Cash Transaction. जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ लिखा है when the amount is transact immediately on entering into a transaction it is a cash transaction. Means अगर आप कोई सामान ले रहे हो और आपने तुरंत उसी वक्त कैश दे दिया तो आप उसे बोलोगे Cash Transaction. और यहाँ दूसरा है Credit Transaction. Credit Transaction का मतलब ये होता है कि जब आप सामान खरीद रहे हो लेकिन आपने उसी समय पैसे नहीं दिए, आपने पैसे कब दिए? कुछ दिनों के बाद। जैसे कि आप इसकी डेफिनेशन में देख सकते हैं क्या लिखा है यहाँ पे, when the amount is not transact immediately and promise to pay later it is a credit transaction. Means यही हुआ कि आपने जब सामान खरीदा और आपने उसी समय पैसे पे नहीं किए, उसी समय आपने मनी नहीं दिया, और कब देंगे आप मनी? और प्रॉमिस करते हैं कि हम मनी को बाद में देंगे, मीन्स कैश आप उसे बाद में दोगे, तो आप उसी को बोलोगे क्या? Credit transaction. आसान भाषा में मैं अगर आपको बताऊं तो Cash Transaction मीन्स क्या होता है, जब आप तुरंत पैसा पे करके सामान लेते हो, और Credit Transaction वो होता है जब आप उधार में सामान खरीदते हो, ठीक है। सो आई थिंक आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि Cash Transaction क्या होती है और Credit Transaction क्या होती है। अब सीखिए नेक्स्ट टर्म जिसका नाम है Account. Account क्या है? जब पढ़िए यहाँ पे, account is a summarise record of transaction relating to a particular head at one place. So accounting का मतलब क्या है? Accounting में जो भी हम लेन देन करते हैं, ठीक है, जो भी Account के अंदर, सॉरी Account के अंदर जो भी हम लेन देन करते हैं उसे रिकॉर्ड करने का काम कौन करता है? Account के अंदर, ठीक है। तो देखो यहाँ पे Account की क्या डेफिनेशन लिखी है। Account क्या है, क्या करता है? Account सभी लेन देन को, चाहे वो सेल हो या परचेज हो, उसको रिकॉर्ड करने का काम करता है अलग-अलग कैटेगरीज के अंदर, ठीक है। अब समझिए यहाँ पे नेक्स्ट है कैपिटल। अब कैपिटल क्या होता है accounting की भाषा में, जो वो समझिएगा। Accounting का मतलब होता है जब आप बिजनेस शुरू कर रहे होते हो, नया नया बिजनेस जैसे आपने शुरू किया है और उसमें आपने जो फर्स्ट इन्वेस्टमेंट लगाई है, आप उसी को क्या बोलोगे? कैपिटल बोलोगे, ठीक है। और ज़रूरी नहीं है कि कैपिटल हमेशा पैसों के ही रूप में हो, ठीक है, वो कुछ सामान भी हो सकता है, जैसे कि आपकी बिल्डिंग हो सकती है, ठीक है। मीन्स कोई भी ऐसा सामान जो आगे चल के मनी में इजीली कन्वर्ट हो जाए, आप उसको यहाँ पे कैपिटल बोलोगे, ठीक है। मतलब वो सामान जो आप बिजनेस शुरू करने पे लगा रहे हो, ठीक है, या फिर आप पैसा भी बोल सकते हो। जैसे कि देखिए यहाँ लिखा है capital is the amount invested by the proprietor और partner in the business. Means capital वो अमाउंट है जो कि इन्वेस्ट किया जाता है प्रोप्राइटर के थ्रू और पार्टनर के थ्रू बिजनेस के अंदर। प्रोप्राइटर का मतलब होता है ऑनर। और यहाँ देखिए, यहाँ पे ये भी लिखा है it may be in the form of money और एसेट्स हैविंग मनी वैल्यू, ठीक है। तो इसमें ये भी लिखा है ज़रूरी नहीं है कि आप पैसा ही पे करेंगे फर्स्ट टाइम बिजनेस खोलने के लिए, ज़रूरी थोड़ी ना है, सामान की भी तो ज़रूरत पड़ती है, क्या एक बिल्डिंग की भी तो ज़रूरत पड़ती है हमें, ठीक है। और उस बिल्डिंग के अंदर आप ऑफिस खोल लोगे तो बिल्डिंग भी क्या है आपके लिए, वो कैपिटल ही बन जाती है, ठीक है। सो सीधी सी बात यह है कि कैपिटल क्या है, कैपिटल वो अमाउंट है जब हम बिजनेस शुरू करते हैं और उसके अंदर जो फर्स्ट पूंजी हम लगाते हैं उसी को आप क्या बोलोगे, कैपिटल बोलोगे, ठीक है। नेक्स्ट टर्म है यहाँ पे ड्राइंग्स। अब ड्राइंग्स क्या होती है वो समझिए। अगर आप अपने बिजनेस के अंदर से, ठीक है, अगर आप अपने बिजनेस से, बिजनेस के अंदर से अपने पर्सनल यूज़ के लिए पैसे को निकालते हो तो उसी पैसे को हम बोलेंगे ड्राइंग्स, ठीक है। एक बार और सुनिए क्या है ड्राइंग्स। अगर हम अपने बिजनेस के अंदर से अपने खर्चे के लिए, मीन्स अपने पर्सनल खर्चे के लिए जो पैसा निकालेंगे उसी को आप क्या बोलोगे, ड्राइंग्स बोलोगे। जैसा कि इसकी डेफिनेशन में लिखा है आप पढ़ सकते हैं, it is the amount withdraw और goods taken by the proprietor for his personal use, ठीक है। मीन्स जो भी अगर आप पैसा पर्सनल यूज़ के लिए निकालोगे बिजनेस में से उसी को आप क्या बोलोगे, ड्राइंग्स बोलोगे, ओके। अब आ जाइए नेक्स्ट यहाँ पे टर्म है लाइबिलिटीज़, ठीक है। सो लाइबिलिटीज़ क्या होती हैं, लाइबिलिटीज़ को आप एक तरीके से अपना लोन समझो, कर्जा समझो, ठीक है। तो उसी को हम क्या बोलते हैं, लाइबिलिटीज़ बोलते हैं। जैसा कि इसकी डेफिनेशन में लिखा है, liabilities mean the amount payable by the business to outsider. साफ साफ लिखा है लाइबिलिटी का मतलब वो अमाउंट है जिसे कि हमें देना है किसको, आउटसाइडर्स को, मीन्स बाहर वाले को, ठीक है। अब जो बिजनेस से बाहर वाले हैं उसको हम पैसा बिजनेस में से कब पे करते हैं, जब हमने उनसे कोई लोन या फिर कोई कर्जा लिया होता है, ठीक है। तो आई थिंक आप लाइबिलिटी को इस तरह से समझे कि लाइबिलिटी का मतलब लोन होता है, कर्जा होता है, ठीक है। अब ये लोन भी टू टाइप्स के होते हैं, मीन्स लाइबिलिटीज़, ठीक है। यहाँ लिखा है there are two types of liabilities, ठीक है। पहला है आपका करंट लाइबिलिटीज़, जिसे कि हम दूसरे शब्दों में शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज़ कहते हैं।
अब समझिए कि करंट लाइबिलिटीज़ क्या होती हैं। तो करंट लाइबिलिटीज़ वो लाइबिलिटीज़ होती हैं जो कि एक साल के अंदर अंदर ख़त्म हो जाएं, ठीक है। जैसे कि मीन्स वो लोन या फिर वो कर्जा जो एक साल के अंदर अंदर ख़त्म हो जाए, ठीक है। जैसा कि आप एग्जांपल में देखिए, bills payable, short term loans या फिर आप एक तरीके से कह सकते हो इलेक्ट्रिसिटी बिल भी, क्योंकि अब आप जैसे देखो कि पहले आप क्या करते हो, वन मंथ का जो एनर्जी होता है, इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी आप कंज्यूम करते हो, आपके पास बिल आता है, देन उसके बाद आप उसे पे कर देते हो। तो ये क्या है आपके लिए, आपको तो पे करना है ना आउटसाइडर को, ठीक है। तो वो क्या हुआ, एक तरीके से आपका करंट लाइबिलिटीज़ हुआ। सो आई थिंक समझ गए होंगे आप कि करंट लाइबिलिटीज़ क्या होती है। ओके, अब आ जाइए यहाँ पे नीचे है नॉन करंट लाइबिलिटीज़, जिसे कि हम दूसरे शब्दों में लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़ भी कहते हैं, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है कि जो आपका लोन लोन का टाइम होता है वो एक साल से ऊपर का होता है, ठीक है। इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं, लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़, ठीक है। जैसे कि आपने लोन लिया, जैसे कि आपने फाइव पाँच साल का लोन ले रखा है, या फिर आपने डिबेंचर्स ले रखे हैं, या फिर इक्विटी शेयर्स ले रखे हैं, तो ये सब आपके किस में जाते हैं, लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़ के अंदर, या फिर आप कह सकते हो नॉन करंट लाइबिलिटीज़ के अंदर। सो, यहाँ पे देखिए नेक्स्ट टर्म आती है एसेट्स। एसेट्स क्या है समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। एसेट्स का मतलब होता है सामान, साफ सीधी सी बात, सिंपल भाषा में मैं आपको बता रहा हूँ, जो भी सामान होता है वो एसेट्स होता है, लेकिन वो सामान एक तरीके से कैसा होना चाहिए जो फ्यूचर में चल के आपको प्रॉफिट दे या फिर आपका बेनिफिट कराए, उसे आप क्या बोलोगे, एसेट्स बोलोगे। जैसे कि यहाँ देखो क्या लिखा है, डेफिनेशन पढ़ो आपको समझ में आ जाएगा। लिखा है यहाँ पे एसेट्स आर प्रॉपर्टी और legal rights owned by an individual और business to which money value can be attached. इतना समझने की पहले कोशिश करो। इसका मतलब क्या है, एसेट्स क्या है, एक प्रॉपर्टी है और लीगल राइट्स है, अधिकार है, जो कि किसके पास है, एक इंडिविजुअल के पास या फिर एक बिजनेसमैन के पास, ठीक है, जो कि जिससे कि एक मनी वैल्यू अटैच है। जैसे कि आपका आ, <clears throat> पूरी की पूरी एक बिल्डिंग है, ठीक है, वो भी क्या है, एक एसेट्स है, क्योंकि बिल्डिंग भी तो एक तरीके का सामान ही पूरा मतलब हुआ, और आपकी मशीनरी है, ये सब क्या है, सामान, जो भी सामान है, और वो सामान के अंदर अगर आपकी वैल्यू अटैच्ड है, मीन्स फ्यूचर में चल के वो सामान बेच के अगर आपको पैसे मिल जाते हैं, जो भी आपके फ्यूचर में चल के जो आपको बेनिफिट प्रोवाइड करवाते हैं, वो सामान आपकी क्या है, एसेट्स हैं। जैसे कि यहाँ देखो आगे भी लिखा है, in other words anything which will enable the firm to get cash और बेनिफिट इन द फ्यूचर.
तो यहाँ पे क्या लिखा है, वो सामान या फिर वो एसेट्स जो आगे चल के आपको फ्यूचर फ्यूचर में आपको पैसे दें या फिर आपको बेनिफिट करवाए, वो सामान क्या है, एसेट्स है। साफ सीधी बात, अगर अभी भी समझ में नहीं आया एसेट्स क्या है तो सिंपल से आप ये समझिए, एसेट्स एक ऐसा सामान है जो आगे चल के फ्यूचर में आपको कैश प्रोवाइड करेगा या फिर आपको बेनिफिट देगा, उसी को हम एसेट्स बोलते हैं। ठीक है, समझ में आया? जैसा कि यहाँ देखो एग्जाम्पल में मैंने लिख रखा है, लैंड हो गई, बिल्डिंग हो गया, मशीनरी हो गया, फर्नीचर हो गया या स्टॉक हो गया, तो ये सब क्या है, आपके एसेट्स हैं। और अब आप बताओ जरा, लैंड और बिल्डिंग कभी आपको नुकसान पहुंचाती है? अगर आपके पास लैंड होगी या बिल्डिंग होगी तो क्या होगा, इसकी तो वैल्यू ऑलरेडी बढ़ेगी बढ़ेगी। आप फ्यूचर में क्या कर सकते हो, इनकी वैल्यू को बेच करके आप इससे पैसे ले सकते हो, या फिर आपको तो इसका आगे चल के बेनिफिट भी होगा ही होगा। ठीक है, ठीक है, आई थिंक आप समझ गए होंगे कि एसेट्स क्या है। एसेट्स वो सामान है जो फ्यूचर में चल के आपको बेनिफिट प्रोवाइड करे। ठीक है, इतना समझ में आ गया आपको। अब चलिए सीखते हैं एसेट्स के टाइप के बारे में। यहाँ पे हमारे पास टू टाइप्स के एसेट्स होते हैं। There are two types of assets. पहला होता है हमारा करंट एसेट्स और दूसरा होता है नॉन करंट एसेट्स। ठीक है, सो करंट एसेट्स वो एसेट्स होते हैं, समझ लीजिएगा, जो कि शॉर्ट टर्म के लिए रहते हैं। ठीक है, जैसे कि आपका कैश। ठीक है, देखो कैश भी एक तरीके का एसेट्स ही है, क्योंकि कैश जो है फ्यूचर में आपको चल के बेनिफिट देगा। ठीक है, जो पैसा होता है। और समझिए इस करंट एसेट्स को, करंट एसेट्स के मतलब वो भी होता है, करंट एसेट का मतलब ऐसा सामान जो कि तुरंत कैश में कन्वर्ट भी हो जाए। जैसे कि आ, आपके रॉ मटेरियल्स, जैसे कि आप अपने फैक्ट्री के अंदर रॉ मटेरियल परचेज करके लेके आते हो, उसका प्रोडक्ट बनता है और वो सेल हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है, आपको तुरंत पैसा मिल जाता है। तो ये सब क्या है, आपके करंट एसेट्स हैं। ठीक है, जैसे कि एग्जांपल में देखो लिखा है, for example goods are purchase with a purpose to resale and earn profit. Means आप कोई भी सामान खरीदते हो रीसेल करने के लिए, दोबारा से बेचने के लिए, तो आपने उस सामान को ख़रीदा और उसको दोबारा बेच दिया, मीन्स तुरंत बेच दिया आपने उसको, तो तुरंत उससे पैसा आ गया, तो वो क्या है, आपका करंट एसेट्स है। आप ऐसा समझ लो आसान भाषा में, वो प्रोडक्ट या फिर वो सामान जो आपके पास टिका नहीं रहता है, करंटली आपके पास से आता या जाता रहता है। ओके, <clears throat> जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कैश, आप रॉ मटेरियल भी ले सकते हो, रॉ मटेरियल फैक्ट्री में आता है, बनता है और चला जाता है। ठीक है, तो आई थिंक आप समझ गए होंगे कि करंट एसेट्स क्या होते हैं। अब जानते हैं नॉन करंट एसेट्स को। ठीक है, नॉन करंट एसेट्स को आप फिक्स एसेट भी कह सकते हो। अब फिक्स एसेट्स का मतलब क्या होता है जरा वो समझिए।
फिक्स एसेट्स हमारे वो सामान होते हैं जिसे कि हम रीसेल के लिए नहीं रखते हैं, मीन्स उसको बेचने के लिए नहीं रखते हैं। जैसे कि यहाँ देखिए लिखा है, fix assets are those assets which are acquired not with the purpose to resale. ठीक है, फिक्स एसेट्स कौन से एसेट्स हैं जिसे हम बेचने के लिए नहीं रखते, लेकिन हम उसे बिजनेस में यूज़ करते हैं जिससे कि हमारी जो अर्निंग पावर है, अर्निंग की कैपेसिटी है, वो इंक्रीज़ कर सके। ठीक है, तो आई थिंक आप समझ गए होंगे फिक्स एसेट्स कौन से एसेट्स हैं। फिक्स एसेट्स वो एसेट्स हैं जिसे हम बेचते नहीं हैं और उसे हम अपने बिजनेस में यूज़ करते हैं ताकि हम अपनी अर्निंग कैपेसिटी को बढ़ा सकें। जैसा कि यहाँ देखिए लैंड हो गया, बिल्डिंग हो गया, मशीनरी हो गया। अब मशीनरी क्यों? क्योंकि देखो मशीन जो है आपकी वो क्या करती है, अब आप उसे बेचने के लिए तो रखते नहीं हो कि हम मशीन बेचेंगे, क्योंकि उसी मशीन पे काम हो रहा होता है और उसी मशीन पे काम करके आप क्या करते हो, अपनी अर्निंग कैपेसिटी को बढ़ाते हो। ओके, जैसे कि कंप्यूटर्स हो गया, व्हीकल्स हो गया, फर्नीचर और एक्सेट्रा, कई सारी चीज़ें हैं जो कि आपकी फिक्स एसेट्स के अंदर आ जाती हैं। ओके, अब यहाँ जानिए जो फिक्स एसेट्स होता है वो टू टाइप्स के होते हैं। There are two types of fix assets. Okay, तो पहला है यहाँ पे टेंजिबल एसेट्स, दूसरा है intangible assets. So tangible assets वो एसेट्स होते हैं जिसे कि आप टच कर सकते हो या फिर छू सकते हो या फिर आप उसे देख सकते हो। मीन्स टेंजिबल एसेट्स वो एसेट्स हैं जिसका एक फिजिकल एग्जिस्टेंस है। ठीक है, तो जिसे आप टच कर सकते हो वो टेंजिबल एसेट्स कहलाते हैं। यही सिंपल सी इसकी डेफिनेशन है। जैसे कि आप देख सकते हैं लिखा है tangible assets are those assets which have physically existence, they can be seen and touched. ठीक है, जिसे कि आप देख सकते हो और छू सकते हो, जैसा कि लैंड, बिल्डिंग, मशीनरी, कंप्यूटर, आप इन सबको छू सकते हो। तो ये सब क्या हुए आपके टेंजिबल एसेट्स हुए। ठीक है, दूसरा है यहाँ पे इनटेंजिबल एसेट्स। अब इनटेंजिबल एसेट्स कौन से होते हैं जरा वो समझिए। इनटेंजिबल एसेट्स वो एसेट्स होते हैं जिसे कि आप ना देख सकते हो और ना ही छू सकते हो और ना ही कोई उनकी फिजिकल एग्जिस्टेंस है, जैसे कि गुडविल, ट्रेडमार्क, कॉपीराइट एक्सेट्रा। अब मुझे पता है कि आपको गुडविल का मतलब नहीं पता, ठीक है, क्योंकि जो बच्चे आर्ट साइड से हैं या फिर साइंस साइड से हैं उनको गुडविल वगैरह नहीं पता होगा, लेकिन जो कॉमर्स साइड से हैं वो समझ गए होंगे कि मैं गुडविल क्यों कह रहा हूँ। अब गुडविल का मतलब समझिए। गुडविल का मतलब होता है एक कंपनी की रेपुटेशन। तो क्या जो रेपुटेशन है उसे आप छू सकते हो या फिर उसे आप देख सकते हो? अब जैसे एक एग्जांपल लीजिए, एक डोमिनोज़ वाला पिज़्ज़ा बेचता है और एक रेडी वाला पिज़्ज़ा पिज़्ज़ा बेचता है, लेकिन जो डोमिनोज़ वाला पिज़्ज़ा होता है उसका रेट हाई होता है, ज़्यादा होता है। क्यों? क्योंकि उसकी एक रेपुटेशन है, उसकी एक गुडविल बनी हुई है। तो गुडविल क्या है, एक तरीके से एक एसेट्स है और जो गुडविल है वो उसको फ्यूचर में बेनिफिट्स प्रोवाइड करेगी क्योंकि उसकी एक रेपुटेशन है। तो रेपुटेशन अगर किसी की होती है, किसी भी कंपनी की, तो क्या होता है, वो कंपनी अपने प्रोडक्ट्स को महंगे दाम में भी बेचती है। जैसे कि डोमिनोज अपना पिज़्ज़ा महंगे दाम में बेचेगा और जो रेडी वाला पी-, अपना पिज़्ज़ा है वो कम दाम में बेचेगा, ठीक है। सो आई थिंक उम्मीद करता हूँ कि आपको गुडविल समझ में आ गया होगा। अब जरा समझिए ट्रेडमार्क को। अब ट्रेडमार्क क्या होता है, जैसे कि मेरा एक बिजनेस है और उसमें एक लोगो है, ठीक है, या एक नाम है, लेकिन उस नाम को अगर मैं रजिस्टर्ड करवा लेता हूँ तो वो मेरे, वो सिर्फ मेरा बन जाता है, ठीक है, फिर उसे और कोई नहीं ले सकता। या फिर यहाँ पे अब देखिए जरा कॉपीराइट का मतलब समझिए। कॉपीराइट का मतलब जो चीज़ मेरी है अगर उसे कोई यूज़ करता है तो मैं उस पर कॉपीराइट क्लेम कर सकता हूँ। अब ये सारी चीज़ें आपको दिखती नहीं है, लेकिन आगे चल के आपको फ्यूचर में बेनिफिट ज़रूर प्रोवाइड करती हैं, ठीक है। सो आई थिंक आप गुडविल का ही मतलब अब समझ लीजिए, आप इसी से समझ जाएंगे, ठीक है। Students, अब आपको क्या करना है, आज की वीडियो में मैंने जितनी भी आपको बेसिक accounting टर्म सिखाई हैं इसको आपको सही तरीके से पूरा रीड आउट करना है और जो ये नोट्स हैं आपको इस वीडियो के साथ जाएंगे, इसको आप पढ़िएगा और अगर कोई भी ऐसी लाइन जो आपको समझ में ना आए तो आप हमें कॉल करके पूछ सकते हैं। ओके, सो इसके आगे के वीडियो को हम इसके नेक्स्ट पार्ट में अचीव करेंगे। So thanks for watching our video, have a nice day.